जय माता दी। मित्रों, आज हम इतिहास के पन्नों के सेगमेंट में आपको ले चल रहे हैं भारत में राजस्थान राज्य के जालोर जिले में भीनमाल के समीप अरावली पर्वत श्रृंखला के बीच लगभग 900 वर्ष प्राचीन मां चामुंडा माता के ऐतिहासिक मंदिर की यात्रा पर, जिसे सुंधा माता के नाम से भी जानते हैं। सुंधा माता एक बहुत ही पवित्र ऐतिहासिक मंदिर है। हम आपको इसका एक पूरा व्यू दिखा रहे हैं। सुंधा माता का हरा भरा परिसर जालोर जिले में भीनमाल के समीप प्रवेश करते ही अरावली पर्वत श्रृंखलाओं के निचले भाग में स्थित बहुत सुंदर सुरम्य घाटी, हरी भरी धरती, बहुत सुंदर पेड़ पौधों की हरियाली देखते ही बनती है। बहुत ही सुरम्य परिसर, बिल्कुल दैवीय आभा। माँ सुंधा माता के मुख्य द्वार की ओर हम बढ़ रहे हैं धीरे धीरे। सामने आपको दिख रहा है माँ सुंधा माता का भव्य द्वार और एक ऐसा ऐतिहासिक मंदिर जिसकी स्थापना लगभग 900 ईस्वी में चौहान वंश के जालौर के शासकों द्वारा की गई थी। मित्रों, ये वो मंदिर है जिसका ऐतिहासिक अभिलेखीय साक्ष्य मिलता है। यहाँ पर तीन अभिलेख प्राप्त होते हैं। पहला अभिलेख बारह ईस्वी का है, जिसके अनुसार चौहान शासकों द्वारा परमारों पर विजय के उपलक्ष्य में इस मंदिर का निर्माण जालौर वंश के शासकों व देवल प्रतिहार के द्वारा किया गया। सामने आपको दिख रहा है रोप वे। मैं बताना चाहूंगा कि राजस्थान का ये पहला रोप वे है। मंदिर ऊंची पर्वत श्रृंखला पर स्थित है और उस ऊंचाई तक जाने के लिए अब रोपवे की व्यवस्था भी है। ये रोपवे का रास्ता देखिए, दूर विहंगम घाटी, इस घाटी से ऊपर की ओर चढ़ता हुआ रोपवे, रोपवे का आप आनंद लीजिए, लंबा रोपवे। और इस रोपवे का किराया यहाँ पर केवल 150 रुपये प्रति यात्री आना व जाना दोनों का है। देख रहे हैं आप हरी भरी घाटी, अरावली पर्वत श्रृंखला के बीच स्थित मां सुंधा माता का दरबार। रोपवे से जब हम आप ऊपर पहुंचते हैं तो ये एक सकरी घाटी और इस सकरी घाटी से पैदल चल करके हम माता के दरबार की ओर चलते हैं। ऊंचाई रोपवे की द्वारा हमने पूरी कर ली है। अब समतल मार्ग है, एक पहाड़ी, हल्का सा पानी के बहाव का क्षेत्र और उसके साथ साथ घाटी में ये रास्ता, रास्ते के साथ साथ दुकानों की श्रृंखला और दोनों ओर बहुत सुंदर सुंदर धर्मशाला बनाए गए हैं जो विभिन्न समाज के हैं, जिनमें यात्रियों के ठहरने के सारी आवश्यक मूलभूत सुविधाएं हैं। बहुत ही नॉमिनल किराए पर यह धर्मशाला सभी यात्रियों के उपलब्ध होती हैं। विष्णु भगवान का मंदिर है रास्ते में, इसे आप देख सकते हैं। भगवान विष्णु का मंदिर सुंदर हरितिमा से आच्छादित, बहुत ही सुंदर तरीके से बनाया गया है। चतुर्भुजनाथ भगवान विष्णु का मंदिर पर्वत श्रृंखला की तलहटी में संगमरमर का श्वेत संगमरमर से बना हुआ बहुत ही आलीशान मंदिर है। शांत सुरम्य स्थान साधना के लिए बहुत ही अद्भुत स्थिति मंदिर की। आइए मंदिर के अंदर की ओर आपको ले चलते हैं। भक्तजन आकर के इस प्रांगण में ध्यान करते हैं, मनन करते हैं, चिंतन करते हैं, प्रभु से प्रार्थना करते हैं। भगवान वासुदेव कृष्ण के रूप में स्थापित वासुदेव भगवान की चतुर्भुज प्रतिमा विश्व मंदिर के रूप में सामने मंदिर का विहंगम दृश्य आप देख रहे हैं। पर्वत तलहटी के नीचे स्थित ताड़ और दूसरे प्रकार के पेड़ों से पूरा परिसर आच्छादित है। तो मैं आपको अब मंदिर की ओर ले चल रहा हूं, जो चामुंडा माता का मंदिर है। चामुंडा माता के मंदिर के बारे में बता रहा था कि यहाँ का जो पहला ऐतिहासिक अभिलेखीय साक्ष्य मिलता है वो बारह सौ बासठ ईस्वी का है, जो ये बतलाता है कि जालोर के चौहान शासकों द्वारा और देवल प्रतिहार के द्वारा इस मंदिर का निर्माण किया गया। मंदिर में जाने का रास्ता आपको दिखाई दे रहा है। दूसरा अभिलेख 1326 ईस्वी का और तीसरा अभिलेख 1727 ईस्वी का प्राप्त होता है। आइए अब हम मंदिर की सीढ़ियों की ओर आपको ले चलते हैं। इन सीढ़ियों से ऊपर चढ़ करके जो पहाड़ी पर स्थित मंदिर है उधर हम आपको ले चलेंगे। सामने आप देख रहे हैं धर्मशाला, बिस्तर भंडार, अन्नागार क्षेत्र, मां चामुंडा की भोजनालय की जो व्यवस्था है, ये मंदिर परिसर का दृश्य है। मां चामुंडा माता का दरबार, रानी माता ने जो ऊपर पहाड़ के चोटी पर अपना भव्य दरबार सजाया है। मंदिर के ठीक सामने धर्मध्वज, मंदिर के सामने भक्तों के द्वारा मां चामुंडा माता के नाम की आहुति अग्नि में डालने की व्यवस्था है। मंदिर के अंदर की फोटो या वीडियो बनाना वर्जित है, इसलिए मैं मंदिर का विहंगम दृश्य केवल आपको दिखा पा रहा हूं। मंदिर का पूरा परिसर आपके सामने दिखाई दे रहा है। मैं बताना चाहूंगा कि यह मंदिर प्राचीन समय से ही नाथ परंपरा के योगी समुदाय के द्वारा यहाँ सेवा पूजा की जाती रही है। सिरोही राज्य की ओर से इस मंदिर को सेवा पूजा के लिए तीन गांवों की जागीर दी गई थी, सोनानी, देदौल और सुंदा की धानी।
नाथ योगी रदबनाथ जी को ये जो जागीर दी गई थी वो मंदिर के पुजारी के रूप में काम करते थे और इसके जो आय से इस मंदिर की व्यवस्था देखते थे। बाद में जोधपुर के महाराजा राजा जसवंत सिंह जी द्वारा मनगलवा और चित्रौदी की जागीर भी मंदिर के पुजारी रामनाथ जी को दी गई और जिससे इस सारे मंदिर की व्यवस्था प्राचीन काल से होती चली आई। अब भी नाथ संप्रदाय के पुजारियों के द्वारा इस मंदिर की पूजा अर्चना की जाती है। माँ चामुंडा माता का परम पावन पवित्र धाम, इसके ऊपर भैरव बाबा के स्थल की ओर आपको हम ले चलते हैं। ऊपर की ओर पहाड़ी पर स्थित है भैरव बाबा का स्थान और एक शंकर जी का छोटा सा शिवालय। सामने बहुत ही अद्भुत दृश्य है। इतनी ऊंची पहाड़ियों पर आप देखते हैं दूर घाटी, प्रकृति का अनुपम वरदान इस राजस्थान की जो स्वर्ण रज है, धौरों की एक मोटी परत इस पहाड़ियों पर हवा ने बिखेरा है, प्रकृति ने बिखेरा है। पहाड़ी, प्रकृति और धौरों का अपूर्व संगम। इतनी ऊंची पहाड़ियों पर धौरे दूर तक फैले हैं और काफी ऊंचाई तक धौरों पर जाने का भी आनंद आप यहाँ ले सकते हैं। पर्यटकों के लिए ऊंट आज से भी धौरे पर चढ़ने की व्यवस्था है, यहाँ कैंपिंग की व्यवस्था भी है। तो धार्मिक पर्यटन के साथ साथ जो मनोरंजन के लिए भी पर्यटक आते हैं उनके लिए भी ये स्थान बहुत ही उपयुक्त है। और ख़ास करके दिसंबर, जनवरी, फरवरी का महीना यहाँ पर टहलने के लिए बहुत ही अच्छा है। सामने आप देख रहे हैं एक मंदिर के प्रांगण में ही स्थित हनुमान जी का मंदिर। ये हनुमान जी का मंदिर है। मैं नीचे की ओर आपको ले चल रहा हूँ। हनुमान जी के मंदिर में आने वाले दर्शनार्थियों के लिए रसोई आदि के प्रबंध के लिए पूरी व्यवस्था है। बहुत ही अच्छा स्पेस है जहां आप बैठ करके साधना कर सकते हैं, किसी प्रकार का कोई धार्मिक आयोजन कर सकते हैं। उसकी पूरा व्यवस्था के लिए ये बड़ा सभागार बनाया गया है। आजकल माँ चामुंडा माता का जो मंदिर है इसका संचालन एक ट्रस्ट के द्वारा किया जाता है, माँ चामुंडा माता ट्रस्ट। माँ चामुंडा माता ट्रस्ट मंदिर की पूरी व्यवस्था की देखरेख करता है। अब हम मंदिर के नीचे की ओर ले चल रहे हैं आपको। मंदिर से उतरते हुए दोनों ओर आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर तरीके से रास्ते के किनारे कुर्सियों की व्यवस्था है। धौरों और कुर्सियों के बीच से हम आगे बढ़ते हुए मंदिर के नीचे वाले भाग की ओर, जहां से फिर से हमें रोपवे मिलेगा और वो हमें पहाड़ियों से नीचे की ओर ले जाएगा, उस ओर आपको ले चलते हैं।
पर्यटन की दृष्टि से बहुत ही प्रसिद्ध स्थान, बहुत ही मनोरम स्थान, राजस्थान में बहुत ही धार्मिक दृष्टि से आस्था और विश्वास का केंद्र मां चामुंडा माता का मंदिर रात्र के अंधेरे में रोशनी से जगमगाता हुआ आपको दिख रहा है। और इसके साथ हम बढ़ रहे हैं उस स्थान की ओर जहां से हमें रोपवे मिलेगा। पूरा दिन व्यतीत करने के बाद रात्रि में हम मां चामुंडा माता के दरबार से धीरे-धीरे अपने गंतव्य की ओर बढ़ रहे हैं। वो हम आ पहुंचे हैं उस स्थान पर जहां से हमें रोपवे नीचे की ओर ले जाएगा। हमारी यात्रा का अवसान हो रहा है। माँ सुंधा माता की जय के साथ माँ की कृपा हमारे ऊपर बनी रहे। हम विदा लेते हैं और रोपवे से नीचे की ओर का सफर करते हैं।